दोस्तों आज में आपको हमारा कॉम्पीटर याइक लेप्टोप जब हम स्टार्ट करते हैं तो कई सारे प्रोग्राम एक साथ रन होने लगते हैं तो ये program एक साथ run होने के कारण हमारे computer या laptop बहुत slow हो जाता है तो दोस्तों ये problem से चुटकारा पाने के लिए हमें क्या करना होगा वो मैं आज आपको बताने वाला हो तो दोस्तों ये problem से चुटकारा पाने के लिए सबसे पहले हमें open करना होगा run menu run menu open करने के लिए हमें हमारे keyboard में type करना होगा window प्लस आ यह type किया तो यह देखो दोस्तों यह run menu आ गया है अब दोस्तों हमें यहाँ पर आके एक command type करना है ms. यह command type कर दिया enter दबाए दबाए तो देखो दोस्तों यह enter दबाते हैं कुछ option आ गये general boot service startup यह startup है यहाँ पर यह window 10 इसलिए open task manager पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों यह सारे के सारे program है यह हमारे startup program है यह जब हम हमारा computer को start करते हैं तो यह program सारे के सारे एक साथ run होने लगते है background में इसकी मदद से दोस्तों हमारे computer की startup speed, booting speed बहुत ज्यादा कम हो जाती है इसकी मदद से हमारा computer slow भी हो जाता है तो इस problem से छुट कर आप आने के लिए दोस्तों हमें क्या करना होगा यह जो फर्ष्ट प्रोग्राम में head of reader इस पर मैं क्लिक करता हूँ यहाँ यह स्टार्ट अप का option है यहाँ पर क्लिक किया right क्लिक किया disable कर दिया इसे तो यह program अब disable होगा इसका मतलब यह है कि यह program जब हम हमारा computer या laptop start करेंगे तो यह program automatically background में run नहीं होगा जब हम इसे run कराएंगे तभी यह run होगा इसी तरीके से दोस्तों यह equal kit करके एक software है इसे भी में disable कर देता हो f flux करके एक software है इसे भी disable कर देता हो jismo इसे भी disable कर देता हो तो यह सब program को आप दोस्तों disable कर दो सिर्फ आप अपना जो antivirus डाला हुआ है मैंने यहाँ पे quick heal antivirus डाला हुआ है इसे मैं enable रहने देता हूँ बाकि के सारे program को दोस्तों आप disable कर दो इससे क्या होगा दोस्तों आपके computer की startup speed बहुत ज़्यदा बढ़ जाएंगी booting speed बढ़ जाएंगी और background में यह सब program रन नहीं होने के कारण आपकी computer का performance भी अच्छा हो जाएगा दोस्तों यह मैंने दोस्तों आपको जो तरीका बताया वह मैंने विंडो 10 में करके बताया दोस्तों तो इस तरीके से आप अपने विंडो 7 या विंडो 8 में भी अपनी startup प्रोग्राम को disable कर सकते हो दोस्तों तो बस दोस्तों मेरे आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों मेरे आज के वीडियो में इतना ही